अच्छा सुनो सब्सक्राइब करते वतना घंटी बजा देना ताके जब मैं ओनलाइन आऊ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे 69,000 सिच्छक भरती लेटेस्ट अपडे में भी आया था नम और दोस्तो एक और इस समय की बड़ी अपडेट आ रही है 69,000 सिच्छक भरती में दोस्तो पैसे लेकर अपयरती को पास कराने वाले गिरों का भंडा पोड़ हो चुका है और इस समय की दोस्तो बड़ी अपडेट की आठ लोग गिरपतार की हो चुके है जी आँ दोस्तो पूरी अपडेट को माजरा भी आपको दिखाने वाले हैं सबसे पहले दोस्तो इस समय की सबसे बड़ी अपडेट हैं उत्तर प्रदेश की दोस्तो सबसे बड़ी खबर 59,000 सिच्छक भरती फरजी वाड़े में पुलिस ने 8 लोगों को किया एक गिरपतार तो दोस्तो इस पूरी अपडेट को मापको बताने वाले कि 69,000 सिच्छक भरती में मतलब अब ये कनफर्म हो चुका है कि परिच्छा में धादली हुई थी और लोग अब गिरपतार भी होने शुरू हो चुके हैं देखें 69,000 सिच्छक भरती में 122 प्रतनों पर आई थी 20, हजार अपती हैं जी यां दोस्तो कोट का अदिश वह आपको पता है ना UGC के पास 200 कितने कोश्चन बेज़े जाएंगे जो भी मतलब अब्जेक्शन किये गहते हैं सभी प्रस्नों को बेज़ना है तो मतलब यार 142 कोश्चन को बीचा जाएगा अब UGC के पास उसके कोंगरेस पार्टी ने 99,000 शिचयक बर्ती में लगए धान्दली का अरूप जी यां दोस्तो कोंगरेस एक बड़ी विवपछी पार्टी जिसने और 29,000 शिचयक बर्ती में धान्दली कारूप लगए तो सिंपल सी बात हैं अभी तक सभी छात्रे भी ऐसा कह रहते लेकिन अ आप देखे दोस्तों सिंपल सी बात है जब यहां पर कोई बड़ी पार्टी 69,000 बर्टी को लेकर टार्गेट करेगी तो हो सकता है कि सरकार भी इस पर काम जाद अच्छित करें और 69,000 सिच्चक बर्टी में अपील दायर करने के प्रक्रिया सुरू हो चुकी है फिर दोस्तों हम बात करेंगे 69,000 सिच्चक बर्टी में गलत फॉर्म बरने वालों को रहत नहीं बिली जी यां दोस्त अगर आपने फॉर्म बर्टे समय गलती की तो उनको रहत नहीं दी गई कोट ने कहा यह मानविये बूल नहीं है जान बूज कर की गई यह गलतीया तो वैसे सबको यह बात पता होगी कि जितने भी फॉर्म बरे जाते हैं वो सैबर कैसे चबरा जाते हैं ठीक है फिलाल दोस्तों जो कोटने का है वो आपके सामने है उसके बाद हर परिच्चा में प्रतना और उसके उत्तर पर उठते हैं सवाल सिच्चक बरती, पातरता परिच्चा पर विवादों के बाद भी बरती सहसतों नोगत उठाया ज़रूरी कदम जी हां दोस्तों भी आपने देखा का UP8 2019 पर भी कोशन उठाया है UP8 2018 पर पर परतन उठाया है तो हर बर सिच्छक बढ़ती पर तो मतलब ऐसे प्रत्नों को पेपर में देना चाहिए जिस पर किसी भी प्रकार के कोई अब्जिक्शन ना हो सकें, उसके बाद सबसे इंपोर्टन चीज़ पता है क्या है, कसोटी पर दोस्तो 59,000 सिच्छक बढ़ती की पूरी परिच्छा है, हो सकते हैं, बड़े बदलाओ, UGC के विसेशक जाचेंगे 150 में से 142 सवाल के उत्तर, जी या दोस्तों, 142 कोशन के आंसर जाचना मतलब आप समझ रहें, अब आपके मन में एकी सवाल उठेगा, क्या 142 प्रत्नों पर कॉमन नमर मिल सकते हैं, ठीके बात तो बड़ी है, ल अब दोस्तों, UGC के पास ये मामला जा चुका है, तो क्या दोस्तों, ये तीन नमर कॉमन रहेगा, ये हटेगा, इसको देखेंगे, उसके बार, सरकार द्वारा दोस्तों, 79,000 सिच्चक बरती रोक के खिलाब, विसेश अपिल हाई कोट में दाकिल पोच चुकी है, तो पहले दोस्तों बात करेंगे, सिच्चक बरती में दोस्तों, कौन सा ऐसा गिरो है, जो पैसे लेकर छात्रों को पास करा रहा था, और नौकरिया बाट रहा था, तो अगर अभी तक आपलों हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ने हो, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर सिच्चक बरती में अभीरतियों को पास कराने के लिए ठेका लेने वाले एक बड़ी गिरो का पुलिस ने गुरु वार को खुलासा किया है, पुलिस के मुख्बिर की सूचिना पर आठ लोगों को गिरबतार किया गया है, जिनके पास से 7,56,000 रुपे अभीरतियों की मार् सूली करके मतलब जा रहे थे, इस रैकेट के मुख्यारोपी फूल पूर के पूरु जिला पंचायत सद से डॉक्टर केल पटेल बताया जा रहे हैं, जिनके चार का ले जाएं, पुलिस उनको हिजासत में लेकर पूछ ताज भी दोस्तों कर रहे हैं, 79,000 सिच्चक बरती मे धांदली कारों लगाते वेर राहुल नामक, एक अब्यर्ती ने स्स्पी सब्त्यार्थ, अनिरुद्ध पंकत से सिकायत की थी, स्स्पी ने राहुल के सिकायत पर गुरु आर रात, सोराओ थाने, मेरुद्र पतीद, दुबे, ससी प्रकास सरोष, हरी कृष्ण सरोष, कमल, पटेल, तो दोस्ते हैं कुछ आप नाम देख रहे हैं, ठीके न, इनके किलाब दोस्तों, एफाईयर दर्च कराई गई, और इन लोगों ने सायक सिच्छा भरती में पास कराने के लिए लगबख साड़े साथ लक रुपे लिया था, ठीके न, साड़े साथ लक रुपे, ल पांस लेके साथ लक रुपे प्रती अभ्यरती का ठेका लिया था, इसके लिए कुछ लोगों को आंसर सीट मोहिया कराए गई थी, परिशा केंदर में आंसर सीट ले जाने के लिए, एक विसेस रुमाल प्रिंट कराएं, जिसमें कोडिंग के थुरू, आंसर टिक किये गए शुरुआस में अभ्यरतियों ने एक अकलाक रुपे एडवांस दिया था, बाकी दोस्तों पैसा परिडाम आने के बाद देना था, बताया जा रहा था कि सायक ध्यापक भरती का परिडाम आने के बाद एजंटियों के माद्यम से अभ्यरतियों से वसूली शुरू हो गई इन लोगों ने सबी कैंडिडेट के ओरिडिनल मार्सिट वा अने डाकुमेंट्स जमा करा लिये थे, पैसा देने के बाद वे उसे प्रयाग राज समेथ, विबिन जिलों में करीड 20 अभ्यरतियों से इन्हें रुपे लेने थे, गुरु वार को बलवन्त नामक एक दो अने लोगों को भी पकड़ लिया, सोराओ पुलिस ने बताया कि नामजद, आरोपी, माया पती दुबे को छोड़ अने सभी को हिरासत में लेकर पूशताच की जा रही है, तो सायक सिच्छक भरती में फरजी वाड़ा करने के आरो में कुछ लोगों को हिरासत में लेकर पूशताच की जा रही है, इनके पास दोस्तों लक्जरी गाड़ियां, भारी मातरा में धनराती और फरजी डाकुमेंट्स मिले हैं, तो ये दोस्ते समय की सबसे बड़ी अपडेट है, उनतर अजास दिच्छक भरती में, देखें आप देखते हों गार, 140 नमबर, 135 नमबर 120 नमबर, मतलब इस बार दोस्तों इतने आसानी से सभी चात्रों को मिल गए हैं कि जैसे लगे ने रहाता, सूपर टेट का पेपर है, यूपर टेट का पेपर होता तो दोस्तों बयासे उन अपने नमबर लाने में लोगों के पसीने चूट जाते हैं, लेकिन यहां पर आप अब देखिए सवाल होता है कि अब जाच होने से मतलब उस पर भी मंजस बना है, यही नहीं सवालों पर आपत्य करने वालों अब्यर्थी 54 पर पर परिच्छा संस्ता के जवाब से सहमत हैं, फिर भी उन सवालों को कोट में चुनोती दी गई हैं, आपत्यों पर लगाया ग पर आपत्य करने के लिए 500 रुपे सुल्क लगाया गया, और इसमें यह भी प्रावधान किया गया, यदि भेर्थी के आपत्य सही होगी, तो लिया गया धन वापस भी कर दिया जाए, तो कहने के मतलब दोस्ती यह था कि जो यूपी ट्रेट 2018-2019, 2018 तो दोस्तों कोई पैसा अब दोस्तों क्या होगा, यह सब चीज़े अब देखने वाली बात होगी, ठीक अभी पूरी अपडेट्स को हम देखेंगे, उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे, प्रदेश उपादेश विरेंद्र चौदरी ने कहा कि चैन सूची में कई तरह की अनिमित्ताय आ रही है, तो दोस्तों यह बात बड़ी है, कॉंग्रेस पार्टी एक बड़ी पार्टी है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि इनकी बात को सही माना जा और दोस्तों जो यह दिमांड से इनको पूरी किया जाए, उसके बाद हम बात करेंगे, देखें, कोट ने दोस्तों क्या का कि 69 जास एच्छक बड़ी में गलत फॉर्म बनने वालों को रहत नहीं मिलेगी, कोट ने का यह मानवी बूल नहीं, जान बुछ कर की गई गलतिया है, देखें जो चात कोट ने 69,000 सायक अध्याकों की भरती के ओनलाइन आविदन में अभ्यरतियों की तुर्टी को मानवी बूल मानकर उसमें संसुदन के नुमति का आदेश देने से इंकार कर दिया है, कोट ने ओनलाइन आविदन भरने में तुर्टी करने वाले 5 दरजन से अधिक अभ्यरति कोपर दिया है, याचियों मतलब याचिकाओं में कहा गया था कि याचियों ने 39,000 सायक अध्यापक भरती परिच्छा के लिए ओनलाइन आविदन किया था, उसके पास 6 जनुरी 2019 को परिच्छा होई और 12 माई 2020 को परड़ाम गोसित्व किया गया, जिसमें याचियों सफल और दोस्तियां पर यह भी कहा गया कि याचियों से ओनलाइन आविदन वर्ती समय कुछ तुरूटिया हो गई थी, किसी अवर्ती ने B8 के प्रैक्टिकल वा थियोरी के नमबर गलत बर दिये थे, तो कुछ B8 का रोल नमबर गलत डाल दिया, याचियों का कहना था कि यह मान थानी पूर्वक पढ़कर ही भरना चाहिए था, सुप्रियम कोट ने भी कहा है कि प्रतियोगी, परिच्छों से सर्वसेष्ट योगिता वाले भेटियों का चैन होना चाहिए, कोट ने कहा कि गलतिया आप्टेटरों की वज़े से हुई है, या तरक सुईकार नहीं है, ले मैसिमम फॉर्म ऐसे होते हैं कि कुछ आतर होता है कि अपने डाकुमेंट छोड़ कर चले आते हैं और रात में दोस्तों से मैं आपको पता था, वेबसाइट डाउन चल रही थी, लेकिन जो हुआ दोस्तों ये आपके सामने फिलाल कोट ने इस बात को मानने से इनकार कर दि अब दोस्तों एक और बात करेंगे 69,000 में देखें, कसोटी पर 69,000 सिच्चक भरती की पूरी परिश्चा हो सकते हैं बड़े वदलाओ, UGC के विसेसक जाचेंगे 150 में से 142 सवाल के उत्तर, जी आप दोस्तों आप इस वीडियो को सुरूस लेके आंतर तक देखेगा, पूछे गए नात पंत के प्रवड़तक समिदान सभा के अद्तिश कौन थे, जैसे सवालों को बूल जाएए, अब भरती की लगवा कूरी लिखित परिच्चा के सवाल जवाब की पड़तार होनी है, हाई कोट की रखनों खंट पीट ने अंतरिम आंतर सीट, ठीक उत्तर पर दोस्तों मिली आपतियों के जाज का अदिश थी है, हाई कोट का अदिश का प्ये संक्या 33 का अंतिम पहरा, उस समय 142 सवालों पर 20,557 अब भरतीयों ने अउनले आपतियां बेजी थी, जैत हो कि लिखित परिच्चा में कुल दोस्तों 150 सवाल पूछे गयते हैं, जैहा बड़ी संक्या में सवालों की जवाब बदल सकते हैं, अधिक सवालों की जवाब बदलने पर पूरी परिच्चा ही संकट में आ सकती हैं, बेसिक सिच्चा परिच्चत के मतलब प्रात्मेक स्कोलों की 69,000 सिच्चक भरती की लिखित परिच्चा 6 जनवरी 2019 को कराई गई थी 8 जन्वरी को उसकी उत्तर कुंजी जारी करके 11 जन्वरी तक आपतिया मागी गई थी परिच्छा निमक प्रादिकारी कार्याले को 3 दिन में ही 142 सवालों पर 20,000 स्यदी का आपतिया मतलब अभ्यर्थियों ने भेज दी अंतिम उत्तर कुंजी जारी करने से पहले कोट ने कटा पंक विवाद में संगना देश जारी कर दिया इसमें मतलब दोस्तर अंतिम उत्तर कुंजी 8 मई 2020 को जारी हुई और उसके आधार पर भरती के रिजल्ट और जिला वंटन सूच यादी निर्गत हुई हाई कोट के लखनों खंट पीट ने बुद्धवार को जारी आधेश में इस संगना देश को दोस्तो 8 मई से ही लागू कर दिया है वज़ा ही आए कि दोस्तों कोट उससे पहले मिली आपतियों की जाच रिपोर्ट शाहता है इस प्रक्रिया में लंबा समय लगने से इंकार नहीं किया जा सकता या थोकी भरती के कटाफ अंक का विवाद कोट में खरीब देड़ साल से विचारा धीन रहा उनतर जास इच्चक बरती में बड़े पैमाने पर मेली आपतियों से परिशा संस्ता ही नहीं सासन तक असहज रहा इसलिए दोस्तों जब यूपीटेट 2019 का एवजन किया गया तो प्रती सवाल आपतिय करने के लिए 500 रुपया का सुलुक लगा दिया गया ठीक है अब दोस्तों यहां पर बहुत सी बाते खड़ी हो जाएंगे अगर इतनी बड़ी संख्या मापति का मतलब आप समझ रहे है एक सो ब्यालिस कोशन जी यहां दोस्तों सारी NCRT, SCRT बुक्स तो मतलब खंगाला जाएगा निकाला जाएगा कि कौन से दोस्तों कोशन कहा थे क्योंकि UGC की दोस्तों जो रिपोर्ट आगी आप कोर्ट भाई मांगा है तो मतलब इसमें गलती की मतलब कोई भी कुंजाइत नहीं होगी हो सकता हो कि 122 कोशन के लिए 122 पैनल गठित कर दीजा कि एक भी कोशन पर दोस्तों गलतिया ना होने पाए यह दोस्तों जो रिपोर्ट होगी वो फाइनल रिपोर्ट होगी और उसके अधार पर फिर दोस्तों आगे का प्रोसेस शुरू होगा लेकिन अभी आपको लगना कि जादर कोशन के विकल्फ चेंज होंगे ना तो फिर दोस्तों इस परिच्छा को रद्ध करा दिया जाएगा जी आँ दोस्तों आतर जार चक बरती परिच्छा रद्ध हो सकती है अब दोस्तों आपने रद्ध होने का अधार देख लिए कि यह एक सो बैलिस कोशन पर विसेस अपील हाई कोट में दाखिल कर चुकी है परसदी प्रात्मिक विद्ध्यालों में 69,000 सायक अध्यापको की बर्ती पर अंतरिम रोप लगाने के इलाबाद हाई कोट की लखनो बेंच के आदेश के खिलाब सरकार ने गुरु वार को हाई कोट में विसेस अपील कर दी गई सूत्रों ने बताए कि बेसिक सिच्चा विबाग की कोशिस है कि सुनवाई के लिए दोस्तों जलत जलत तारीक मिल जाए गौर्ड तलबे के जश्टित आलोग माथूर की एकल पीट ने बुद्वार को 69,000 सायक सिच्चक भरती प्रतिया पर अंतरिम रोख लगाने का आदेश पारिश किया था एकल पीट कहिए आदेश उस पेज मतब उस रोज आया जित दिन दोस्तों काउंसलिंग शुरू होनी थी और अब बेरतियों को नियुकती पत्र जारी किये जाने थे लहाजा सरकार ने ततपरता दिखाते वे हाई कोट की डबल मेंच में जो विसेश अपिल है दोस्तों उसको दाखिल करने में कताई भी देर नहीं कि तो दोस्तों चेले ठीक है सरकार भी छातरू के लिए काम कर रही है कि सोचरे जलते जलते दोस्तों नौक्रिया मिलें अब देखे जो फर्जी वाड़े के आरूप पी पकड़े गए उनका नाम भाई ब्यापंग गोटाले में आया था जरे सब्डेट को देखे उश्ता शुरू ही तो पता चला कि एक ठीक है CSC में तैनाद डाक्टर पटेल के कई कॉलेज हैं तब उसकी संदिक्द गती विदियो पर उसकी सेलरी तक रोख दी गई सिच्चेक बरती में फरजी वाड़ा कुलासा करने के लिए SSP असूप वेंक्टेज SSP अनिल यादो और क्राइम ब्रांच को भी लगा दिया गया डाक्टर पटेल की गिरपतारी की बाद पता चला कि उसका एक साथी फरार है जो प्यापं गोटाले में भी संदिक्द था इस फरजी वाड़े में पकड़ा गया एक आरूपी आलोग खाते एवं रसत विबाग में तैना थे पुलिस ने चापे मारी की तो आलोग के पास से कई प्रमार पत्र और चेक मिले हैं पुलिस को यह पता मनला पुलिस से दोस्ति यह पता लगा रही ही कि इस खेल में और कौन को लोग सामिल है गौड तलबे के डाक्टर के अल पटेल के खिलाप अब्यर्तियों ने शुरू में ही आरोप लगाया था कि उन्होंने अपने शेत्र के कुछ अब्यर्तियों की सेटिंग करके ज्यादा अंक दिलाएं पीडित राहूल ने जब सुराव थाने में गुरुवार को डाक्टर पटेल समेत आठ के खिलाप मुकदमा दर्श कराया में कई राज खुल गएं देखे वाई एक अब्यर्तियों ने हिंदूस्तान को यह भी बताया कि दोस्तों दिसंबर 2018 में टेट में कई ऐसे ब्यर्ति थे चिन्होंने 70-70 नंबर पाये थे एक महिना बाद 200 जनवरी 2019 में जब आब ब्यर्तियों के 140 या उनसे अधिक नंबर मि दोस्तों वो पासिंग मार्क तक कोचे क्योंकि जो टेट में पास होगा वही 69,000 में समलीत हो सकता था ऐसे 34 ऐसे बेर्तियों का चेन हुआ है जिन्होंने 140 या उससे ज्यादा नंबर पाएं सवाल उठना स्वाबाविक है कि टेट में इतना कम नंबर पाने वाला एक महिने म ऐसे कौन सी पढ़ाई कर ली कि वा टॉपर की सूची में सामिल हो गया आरूप लगाने वाले शात्रों की माने तो सवराव बहरिया और कर्शना के बेड़तियों का नाम ही टॉपर लिष्ट में है तो दोस्तों ये सब चीजे हैं और देखे पूर्व जिला पंचाय सदत से आरूपी ठीक है ये सब भी दोस्तों बात अब क्या बाते करते हैं और भी दोस्तों चीजे देखेंगे उनतर अजार में तो फिलास दोस्तों उनतर अजा सिच्चक बरती में अपील दायर करने की प्रक्रिया सुरू कर दे गई विबाग की तरफ से जल सुनवाई के लिए तारीक लेने का प्रयास किया जाएगा ताकि सकना देश हटवाया जा सके यह जानकारी बेसिक सिच्चा राज मंतरी डाक्टर सतीष चंदर दिवेदी ने दिये 69,000 सिच्चक बरती में हाई कोट ने रोक लगा दिये इसमें लगबग 11 दरजन सवालों को लेकर विवाद है आला कि UP में लिकित परिच्चा में प्रस्नों के उत्तर को लेकर विवाद नहीं है इससे पहले 278,500 सिच्चक बरती में लगबग 11 दरजन सवालों पर खूब विवाद हुआ वह सिच्चक बरती से पहले हुई टेट 2018-19 में विवाद कम नहीं हुए इन परिच्चाओं में भी 11 दरजन सवालों को लेकर मामला कोट तक पहुँच जाता है ठीक है दोस्तो तो धेट सारी अपडेट ने आप देख रहे होंगे देखे हर परिच्चाओ में परतना और उनके उत्तर पर उठते हैं सवाल सिच्चक बरती सिच्चक पातरता परिच्चाओ विवादों के बाद भी भरती संस्ताओं में नहीं उठाया कोई भी जरूरी कदम दोस्तों कुछ बड़े कदम उठाय जाते तो आज ऐसा नहीं होता तो देखा दोस्तों आज हमें डेट सारी अपडेट सको आपको बताए तो उमीद करते दोस्तों परिच्छा में धांदली कितने बड़े सर्प हो यह यह बात अब आप समझ गया होंग मतलब उतने ही शात्र पास होते जो शात्र मेहनत ज्यादा करते जो शात्र इसके सच में योग्य होते लेकिन दोस्तों नमबर ऐसे बाटेग है आप खुद देख रहे हैं कि बहुत ही बड़ी संक्या में शात्र पास में देखिए इस वीडियो को दोस्ता अंत में हम कुछ बाते आपसे करना चाहते हैं सबसे पहले अगर दोस्ते 242 पर जाच होती हैं फिर से दोस्तों अकर इसमें ज्यादा प्रतैनों पर देखे कोशन में विपलब चेजज यादा कोशन गलत पई जाते हैं उसके बाद, दोस्तों, जो दूसरी बातों को जो 3 number common दिये गये थे, अब उस पर हो जाटा हो, हो सकता है कि दोस्तों आने वाले टायम इन 3 number common को हटाया जा सकता है, जैंब दोस्तों फिर जो बड़ी संख्या मिले चात्र पास हुए होंग beyond 3 number common की बदावलत वो सिच्छागवर्थी से बाहर हो सकते हैं अगली अपडेट दोस्तों यह रहेगी ओवरलैपिंग मुद्धा चिहां दोस्तों OBC के चात्रों ने OBC के चात्रों की सीट्स को छील लिया अब देखें दोस्तों अगर OBC के चात्रों के जो कम गुड़ांक वाले च जनपन मिल गया जहां वो रहते हैं वही पर उनको न्यूक्ति पत्र मिलेगा तो चात्र भी खुष हैं लेकिन 8600 में दोस्तों क्या हुआ था एक OBC का चात्र दूसरे OBC पर ही केस ठोक दिया गया डाल दिया गया उसका रीजन क्या था न गिये था इसको समझे जैसे 99000 सिच् चात्र में दोस्तों जिस भी जिले में शात्र रहा था उस जिले की जनरल के जो कटाप गई है मिनमम वह 71 गई तो मतलब सिंपल यह बात है दोस्तों चात्र को अपने जिले में नौक्री तो मिले की नहीं इसलिए दोस्तों उसी चात्र को उठाकर किसी दूसरे जिले में डा नहीं पाया जनरल में, तो OBC से अपने जिले में नौक नहीं पाया, लेकिन एक शात्र उवरलाप करके जनरल में गया, तो पिछली बार 268,500 में इस स्टेट लेवल पर मेरिट बनाई की, लेकिन सरकान ने इस बार इसमें परिवर्तन किया, क्या कि नहीं यार, 70 वाला तो 268 वाले बाहर हो गए, क्योंकि दोस्तो ओवरलापिंग उतनी बड़ी संक्या में नहीं होई, जितनी हो सकती थी, अगर ओवरलापिंग ज्यादा होती तो फिर वही OBC कैटेगरी के जो कैंडिडेट अपने जिले में नौक रिपाया, तो उसको कहीं और जाना पड़ता, इसमें अंतर जन्पदी तबादला नहीं है, तो शादर भी सोच रहे हैं कि कम से कम हमें अपना जिला मिल जाए, तो कम से कम जिन्दगी तो वही कटेगी, नहीं तो दोस्तों कहीं और नौकरी मिलते तो फिर आप लाइप टाइम आपको वही रहना पड़ेगा, मतलब वही ह अगर आएंगे जाएंगे महमान बनकर गाली, तो आज दोस्तों काफी अपडेट समने देखा, अब दोस्तों मिलते अंगली वीडियो में तब तक लेश्टेया कनेक्टेड और इस वीडियो का अधिक सदिक सेयर करिएगा, अब दोस्तों देखतें क्या होता, अब 142 कोश् आने का एक तरीका है, मिलते अंगली वीडियो में तब तक के लिश्टेया कनेक्टेड और दोस्तों मामने डबल मेंच यह पहुस चुका है, अगर दोस्तों वहाँ से किसी भी प्रकार का मतलब जो हाई कोट का फैसला है तो उस पर रोक लगा दी जाती है, तो बढ़ती प् करसकत हैं, अगर आप दोस्तों भी वादेत प्रस्ष मes देखना चाहते हैं और उसके साथ देखना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में लिन्क के बाद हैं तो आप उसको भी देख वाएंगे सब कुछ comment box ने नीचे link डेर सारे दिए गए और documents कौन कौन से लेक्ट उसको देखिए जाके फिर मिलते हैं इस टेकनेक्ट